दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका प्रजापती निउस में स्पम डोनेशन इन इंडिया स्पम डोनेशन कैसे करें? स्पम डोनेशन क्या होता है? दोस्तों इस तरह की चीजें आज कल गूगल बाबा पर ही बहुत ज़्यादा सर्च हो रही है क्योंकि हमें पता है लोगों को मोटा मोटा तो इसके बारे में पता है कि इसमें क्या होता है? लेकिन इससे जुड़ी बाकी कई सारे पहलू ऐसे हैं जो ज़रूरी है और उनके बारे में लोगों पता भी नहीं है ऐसे में हमने सोचा क्यों न आज इसे राज से परदा अटा दिया जाए और अपने दर्शकों को ये बताया जाए कि आखिर स्पम डोनेशन किस खेट की मूली है और इसमें किन-किन चीजों की जरूरत पड़ती है इसे कौन-कौन कर सकता है और इससे क्या फाइदा होता है इसका क्या नुकसान है आपको बता दे चायना का एक लड़का स्पम डोनेट करके आईफोन ले आया था तो दोस्तों बिना एक पल की देरी किये मेरे याने अपने दोस्त विशाल प्रजापती के साथ वीडियो के बिलकुल अंत तक बने रहेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल प्रजापती नियूज को सब्सक्राइब नहीं किया तो भईया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाल आइकन प्रेस करने में कंजू सिमत करना दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दे कि विदेशों में किसी भी तरह से कोई चूरी चुपके वाला काम नहीं है क्योंकि जिस तरह वहाँ पर लिविंग रिलेशनशिप में रहना या फिर कॉलेज टाइम में ही बच्चों का काम करना नॉर्मल है ठीक उसी तरह स्पम डोनेशन भी वहाँ पर नॉर्मल है वैसे अगर नॉर्मल की बात की जाए तो ये हमारे भारत में भी काफी नॉर्मल है क्योंकि सरकार ने इसको लीगल करार दिया है लेकिन हम भारतियों की सोच के हिसाब से ये अभी भी निचले दर्जा का काम है हाँ पड़े लिखे लोग समझते हैं किसमें कोई बुराई नहीं है क्योंकि आप इसके लिए किसी के साथ भी कोई शारेरिक समंध नहीं बना रहे हो लेकिन फिर भी अगर बात पड़े लिखे लोगों की होती है तो ऐसे बहुत से चीज़ें हमारे देश में हो रही है जिसे पड़े लिखे और समझदार लोग तो समझ रहे हैं कोई भी पुरुष स्पॉम डोनेशन कर सकता है बस बात सिर्फ इतनी है कि इसे करने के लिए स्पॉम डोनेशन सेंटर में पुरुषों के उमर 20 से 30 से 35 साल के बीच होनी चाहिए क्योंकि इस उमर में स्पॉम काफी बढ़िया होते हैं और इनसान शारिरिक तौर पर स्वस्त होता है लेकिन यहां बात यह आती कि स्पॉम डोनेशन करने वाले इनसान को किसी भी प्रकार की कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए जैसे कि AIDS, Diabetes, HIV या फिर कोई दूसरी बीमारी जो शेरीर में घर करके बैठ जाती है और ताव उम्र चलती रहती है लेकिन यह सारी बीमारी जैनेटिक होती है जिसकी वज़े से स्पॉम डोनेशन के बाद आपका स्पॉम जिसके पास जाएगा उसके बच्चे को भी इस तरह की बीमारी हो सकती है इसलिए आपके सभी टेस्ट पहले से कर लिये जाते हैं हाँ बुखार जुकाम तो ठीक है उस तरह की बीमारी जादा फर्क नहीं करती लेकिन आपको कोई भी मेजर प्रॉब्लम है तो आप स्पॉम डोनेशन नहीं कर सकते वैसे दोस्तों बात के वल बीमारी पर ही खत नहीं होती इसके अलावा भी आप से कई सारे सवाल पूछे जाते हैं क्योंकि ये पूरा खेली डिमांड पर है यानि कि अगर आपका फैमिली बैग्राउंड अच्छा है आपके घर में लोगों की अच्छी इंकम होती है लोगों का बात करने का तरीका और उठने बैठने का तरीका सब सही है तो ये चीज भी काफी माइने रखती है इसके साथ ही आपकी फैमिली में किस को किस तरह की बिमारी है ये भी देखा जाता है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि parents की बिमारी उनके बच्चों को तो नहीं लगती लेकिन उनके बच्चों के बच्चों को लग जाती है इसलिए इन सभी चीजों की भी जानकारी देनी बहुत ज़रूरी होती है इसके लावे आपका skin color और आप कितना पढ़े लिखे हैं या फिर आप English बोल पाते हैं या नहीं ये सब चीजें भी मायने रखती है और उसे इसाब से आपकी category decide होती है जी हाँ दूस्तों अगर इंसान कोई high profile society से belong करता है उसकी English अच्छी है तो वे दिखने में काफी अच्छा होगा तो जाहिर से बात है किसी भी normal middle class कम पढ़े लिखे आदमी के मुकाबले उसके response की ज़्यादा डिमांड होगी और जिस चीज की डिमांड ज़्यादा होती है उसका price भी उतना ही ज़्यादा होता है अब हमने पैसे की बात कर ही दिये तो लोगों के दमाग में ये ख्याल आ रहा होगा कि आखिर इस काम में पैसा कितना मिलता है तो दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि कोई भी fix नहीं है ये सिर्फ और सिर्फ आपके sperm की quality और आपके physical appearance के साथ साथ आपकी fitness पर depend करता है अगर आप हर तरह से best है तो जाहर से बात है आपको अच्छा खासा पैसा मिलेगा वैसे अगर normally ले लिया जाए तो आज की समय में एक middle level के sperm को donate करने पर आपको 3-5,000 मिल सकते हैं और अगर आप एक दम A1 quality के donor निकले तब तो आपको एक बार में 10,000 मिल सकते हैं अब बात आते हैं इस process को करते कैसे हैं तो दोस्तों आपको sperm donation center जाना होगा वहाँ पर अपनी सारी details देनी होगी जैसे कि हमने आपको उपर बताया वो सभी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी ये सब पूछने के बाद आपको एक छोटा सा डिबबा पकड़ा दिया जाएगा जिसमें आपका नाम लिखा होगा और फिर एक room में भेज दिया जाएगा वहाँ पर आपको कई सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी जो आपकी शरीर में उत्तेजना पैदा कर देंगी और आप फिर जानते हैं कि आपको क्या करना है ऐसे में जब आप masturbation कर लें उससे निकलने में sperm को दे गए छोटे से डबे में डाल देना है और फिर उसे counter पर दे देना है जिसके बदले में आपको पैसे मिलेंगे जिससे आप तो खुश हो ही जाएंगे लेकिन आप खुद ही सोचिए आपकी इस मदद से जिन शादिशुदा जोडों के घर में बच्चों की किलकारी नहीं गूंज रही है उन्हें अपनी जिन्दगी रोशन करने का एक नया अवसर मिलेगा अब इतना कुछ जानने के बाद कई सारे लोग ये सोच सकते हैं कि चीज गलत है तो दोस्तों अगर ये चीज गलत है तो मास्टूरबेशन करना भी गलत हुआ तो आप वो क्यों करते हैं क्योंकि उससे आपको तो कुछ मिलता नहीं है उपर से नहीं किसी और का भला होता है लेकिन अगर आप स्परम डोनेट करते हैं तो इससे आपको वो पैसे मिलता ही है लेकिन किसी दूसरे का भला होता है बाकी जरूरे नहीं है कि आप जाएं और ऐसा करें ये आपकी अपनी चॉइस है और हम सिर्फ इतना कह रहे हैं कि इस चॉइस के इज़द आपको भी करनी चाहिए बाकी आपका इस पर क्या कहना है हमें कॉमेंट करके जरूर बताना और हम सुनना चाहेंगे इसी तरह एक इंट्रस्टिंग वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए हमारे चैनल प्रजापती निउस को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करना और लाइक भी जरूर करना क्योंकि आपका एक लाइक नई-नी वीडियो बनाने में हमें मोटिवेट करता है और हाँ हम फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ तब तके लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही है जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें दोनों देखिएगा बहुत अच्छी वीडियो बनिये